Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ KFC style fried chicken की रेसिपी। मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूँगी जिससे आपका चिकन अंदर से जूसी और बाहर से बिल्कुल क्रिस्पी बनेगा, बिल्कुल वैसा ही जैसा KFC का फ्राइड चिकन हम खाते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ मैंने तीन फुल लेग के पीसेस लिए हैं। फ्रेंड्स, ये चिकन विदाउट स्किन है। चिकन को मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। पहले हम इसे नमक वाले पानी में डिप करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ एक बोल में एक लीटर पानी लिया है। मैं यहाँ हाफ टी स्पून नमक डाल दूँगी और अच्छे से मिला लूँगी। अब मैं यहाँ चिकन डाल दूँगी। आप देख सकते हैं मैंने चिकन को पानी में अच्छे से डिप कर दिया है। अब मैं इसे ढक दूँगी और फ्रिज में आठ से दस घंटे के लिए रख दूँगी। फ्रेंड्स, चिकन को नमक के घोल में मैरिनेट करने से चिकन जूसी बनते हैं। लगभग दस घंटे हो गए हैं। मैं चिकन को फ्रिज से बाहर निकाल लूँगी और इसे रूम टेम्परेचर पर आने दूँगी। आइए अब इसके लिए एक मिक्सचर तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने बोल में एक कप मैदा लिया है। मैं यहाँ क्वार्टर कप कॉर्नफ्लोर डाल दूँगी। मैं इसमें एक टीस्पून बेकिंग सोडा, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून गार्लिक पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून अनियन पाउडर। फ्रेंड्स, अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और एक टीस्पून जिंजर पाउडर डाल दूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपके पास जिंजर गार्लिक पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ एक टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च पाउडर डाल दूँगी और सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर इस मिक्सचर को साइड रख दूँगी। आइए अब एक घोल तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने बोल में हाफ कप मैदा लिया है। मैं इसमें हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और तीन अंडे तोड़कर डाल दूँगी। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर मैं घोल तैयार कर लूँगी। इस प्रकार हम विस्कर की सहायता से लम्स फ्री घोल तैयार कर लेंगे।
ये देखिए, घोल की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। अगर आपकी घोल थोड़ी पतली हो गई है तो आप यहाँ थोड़ा सा मैदा डाल सकते हैं, और अगर ये गाढ़ी हो गई है तो आप यहाँ थोड़ा सा पानी डाल लें। इसे भी मैं साइड रख दूँगी। आइए अब चिकन की कोटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, चिकन के रूम टेम्परेचर पर आने के बाद मैंने इसे टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लिया है। अब जो अंडे वाली घोल हमने तैयार की थी उसमें मैं चिकन को अच्छे से डिप करके निकाल लूँगी। इसके बाद मैं इसे मिक्सचर में डाल दूँगी और चिकन पर अच्छी तरीके से मिक्सचर की कोटिंग कर दूँगी। ये देखिए, इस प्रकार हम चिकन पर अच्छे से कोटिंग करेंगे। चिकन को हम घुमाते हुए इस पर कोटिंग करेंगे ताकि मिक्सचर की चिकन पर अच्छे से कोटिंग हो जाए। यहाँ चिकन पर हम कम से कम तीन बार कोटिंग करेंगे। फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं मिक्सचर में लम्स बन रहे हैं। इसी लम्स की वजह से चिकन का ऊपरी हिस्सा क्रिस्पी बनेगा, जैसा KFC के फ्राइड चिकन में होता है। ये देखिए, चिकन पर हमने मिक्सचर की अच्छे से कोटिंग कर ली है। अब जो एक्स्ट्रा मिक्सचर है उसे मैं झाड़ कर निकाल दूंगी और चिकन को प्लेट पर रख दूंगी। इसी प्रकार हम सभी चिकन के पीसेस की कोटिंग कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी चिकन की कोटिंग कर ली है। आइए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई में वेजिटेबल ऑयल अच्छे से गर्म कर लिया है। मैं इसमें चिकन के पीसेस डाल दूंगी। चिकन को हम हाई फ्लेम पर कुछ देर तक पकाएंगे। उसके बाद मैं फ्लेम लो टू मीडियम कर दूंगी और इसे 10 से 12 मिनट तक पकने दूंगी। चिकन को हाई फ्लेम पर पकाने से चिकन ऊपर से तो पक जाएंगे पर अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे, इसलिए हमें यहाँ फ्लेम लो टू मीडियम रखना है, तभी चिकन अंदर से भी अच्छे से पक जाएंगे। फ्रेंड्स, आपके लिए KFC की परफेक्ट रेसिपी लाने के लिए मैंने इसे कई बार ट्राई किया है और अब मैं आज आपके साथ इसे शेयर कर रही हूँ। हमारी एफर्ट के लिए एक लाइक तो बनता है। लगभग 12 मिनट बाद हमारे चिकन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। फ्रेंड्स, यहाँ अंत में मैंने फ्लेम हाई कर दी है ताकि चिकन पर अच्छी कलर आ जाए। आइए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा चिकन कितनी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। ये देखिए, चिकन का कितना बढ़िया कलर आया है। मैं इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी और बाकी चिकन के पीसेस को इसी प्रकार फ्राई कर लूँगी। आइए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारे चिकन कितने क्रिस्पी बने हैं। और अंदर से ये कितने जूसी और सॉफ्ट बने हैं। फ्रेंड्स, आशा है आप आज की मेरी इस वीडियो को देखकर perfect KFC style fried chicken बना पाएंगे। आप इसे ज़रूर बनाएं और कमेंट सेक्शन में अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। साथ ही अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें। साथ ही आप मुझे Facebook पर भी फॉलो कर लें। मैं फिर मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें।